Welcome everyone, welcome everyone. आज हम लोग देखेंगे यूनिट सिक्स। तो इसमें है आपका Logical Reasoning। तो Logical Reasoning जो चैप्टर है ये समझने में थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन इसमें से हम इजीली फाइव मार्क्स का जो क्वेश्चन होता है, मतलब पाँच जो क्वेश्चन होता है वो इजीली अटेंड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस आता है। तो इसको समझना थोड़ा मुश्किल होता है। बाकी ये चैप्टर में से टेन मार्क्स को अटेंड करना UGC NET paper 1 में काफ़ी आसान होता है। तो इसको चैप्टर को हम बहुत आराम से और बहुत सारे एग्जाम्पल से समझेंगे। तो अगर आप लोग को ये वीडियो स्लो लगे तो आप यूट्यूब के सेटिंग में जाके इस वीडियो को स्पीड से देख सकते हैं। बाकी इस चैप्टर में देखेंगे क्या-क्या समझेंगे हम लोग। तो सबसे पहले जो है हम लोग समझेंगे कि प्रेमाइस और कंक्लूजन होते क्या है, डिडक्टिव और इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट क्या होते हैं, प्रोपोजिशन के क्या-क्या हिस्से होते हैं, उनके टाइप्स क्या-क्या है, क्वांटिटी किसे बोला जाता है, क्वालिटी और डिस्ट्रीब्यूशन किनको बोला जाता है। तो अगर आप इस वीडियो में PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन में जाके आप PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि प्रीमाइस और कंक्लूजन क्या होता है। प्रीमाइस और कंक्लूजन क्या होता है? प्रीमाइस का अगर बात किया जाए तो प्रीमाइस का मतलब होता है आपका स्टेटमेंट, स्टेटमेंट। और कंक्लूजन का मतलब क्या होता है? कंक्लूजन का मतलब होता है आपका आर्ग्यूमेंट। तो यहाँ पर एग्जाम्पल से समझेंगे। दो स्टेटमेंट पहले लिख लेंगे। प्रीमाइस लिखते हैं P1, यहाँ पर इंक चेंज कर लेता हूँ तब आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पर P1 लिखते हैं और यहाँ पर लिखते हैं आपका P2। ये है हमारा P1, ये है P2। P1 में हम लोग लिखते हैं ऑल कैट्स लाइक मिल्क, और P2 में लिखते हैं कि टॉम लाइक्स मिल्क। तो इससे हम लोग क्या कंक्लूजन बना सकते हैं, ये लिख सकते हैं हम लोग कि Tom is a cat. तो ये देखिए जो कंक्लूजन है, ये कंक्लूजन कहाँ से बनाया गया है, आपके स्टेटमेंट से। जो मैंने पहले दो स्टेटमेंट लिख दिया था उसमें से हम लोग ने स्टेटमेंट बनाया है कि सभी बिल्ली को जो है वो दूध पसंद होता है और टॉम भी जो एक बिल बिल्ली है उसको भी दूध पसंद है, तो फिर टॉम एक बिल्ला है। तो और एक स्टेटमेंट से हम लोग ये यही चीज़ को देखेंगे, उससे जो आपका है कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग लिखते हैं P1, यहाँ पर P2। P1 में हम लोग लिखते हैं राम is good student और P2 में हम लोग क्या लिखेंगे, he goes to IIT। तो इससे हम लोग क्या कंक्लूजन बना सकते हैं इन दोनों स्टेटमेंट से कि all good student go to IIT। तो ये हम लोग यहाँ से कंक्लूजन बना सकते हैं कि आप लोग को पता होगा कि एक कॉलेज में अगर कोई एक अच्छा स्टूडेंट जाएगा तो उसके बारे में सभी बोलते हैं कि वो कॉलेज भी अच्छा है। जैसे कोचिंग सेंटर में होता है कि कोई कोचिंग सेंटर में मान लीजिए कोई एक टॉपर निकला किसी साल में, तो सभी क्या मानते हैं कि वो कोचिंग सेंटर सबसे अच्छा है। तो वैसे ही आपके कॉलेजेस, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ में भी सेम काम होता है। यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है, राम, जो कि एक अच्छा स्टूडेंट है और वो जाता है आईआईटी में। इसलिए वहाँ से कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं हम लोग कि जितने भी अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं वो सभी आपके आईआईटी में जाते हैं पढ़ाई करने के लिए। तो ये हो गया आपका प्रेमाइस और कंक्लूजन। अब जो सेकंड चीज़ है, प्रेमाइस जो है, प्रेमाइस का मैंने पहले बताया था आपको, प्रेमाइस को बोला जाता है आपके, प्रेमाइस को बोलते हैं आपका स्टेटमेंट, प्रेमाइस को बोलते हैं आपके स्टेटमेंट।
और कंक्लूजन जो है, कंक्लूजन को आपका बोला जाता है आपका आर्ग्यूमेंट। आर्ग्यूमेंट। तो आपका स्टेटमेंट जो है, स्टेटमेंट आपका ट्रू भी हो सकता है या फिर फॉल्स हो सकता है। और आपका आर्ग्यूमेंट जो है, आर्ग्यूमेंट हमेशा वैलिड या फिर इनवैलिड होगा। तो जब भी हम कोई स्टेटमेंट बोलते हैं, स्टेटमेंट क्या होता है, कोई भी एक सेंटेंस जब हम लोग कोई चीज़ बोलते हैं तो हम जो चीज़ बोलते हैं वो सही भी हो सकता है या फिर गलत भी हो सकता है। और आर्ग्यूमेंट जब हम लोग देते हैं वो आर्ग्यूमेंट आपका वैलिड हो सकता है या फिर इनवैलिड हो सकता है। ये दोनों चीज़ जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में काफ़ी बार आ चुका है। स्टेटमेंट जो है वो ट्रू या फिर फॉल्स हो सकता है और आर्ग्यूमेंट जो है वो वैलिड या फिर इनवैलिड हो सकता है। ऐसा यहाँ पर देखते हैं, ये स्टेटमेंट देखिए, सबसे पहले दिया हुआ है Ram is a good student. तो इसको क्या कह सकते हैं हम लोग, इस स्टेटमेंट को हम लोग कह सकते हैं कि ये स्टेटमेंट जो है ये ट्रू है। दूसरा statement he goes to IIT, तो ये भी आपका ट्रू है। और ये all good students go to IIT, तो ये आर्ग्यूमेंट आपका हो जाएगा वैलिड। अब देखिए अगर मैं ये लिखता, ये स्टूडेंट्स हटा के मैं यहाँ पर लिखता कि all good players go to IIT, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, मेरा ये स्टेटमेंट जो है वो वैलिड ना होके हो जाता है आपका इनवैलिड। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्लेयर्स के बारे में लिखा ही नहीं है, पर यहाँ पर कंक्लूजन में मैंने प्लेयर्स को ऐड कर दिया है, तो मेरा आर्ग्यूमेंट क्या हो जाता है, वो हो जाता है इनवैलिड। तो हमेशा याद रखिए स्टेटमेंट जो होता है आपका ट्रू या फिर फॉल्स हो सकता है, और जो कंक्लूजन होता है वो वैलिड या फिर इनवैलिड होगा। तो I hope यहाँ तक आप सबको क्लियर हो चुका है। तो इसके बाद चलते हैं आपके डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट्स पे। डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट्स की अगर बात की जाए, डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट्स की अगर बात की जाए तो डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट्स में हम लोग जनरल, जनरल टू पर्टिकुलर जाता है।
अब जनरल का मतलब क्या होता है? जनरल का मतलब होता है कि हम जब सबके बारे में बात करते हैं, और पर्टिकुलर का मतलब क्या होता है? जब हम एक जन या फिर किसी इंडिविजुअल के बारे में बात करते हैं। तो चलिए इसको एग्जाम्पल से समझेंगे। देखिए पहला प्रेमाइस क्या दिया हुआ है मेरा कि all cats, all cats like milk, ये है मेरा पहला प्रेमाइस। और दूसरा प्रेमाइस क्या दिया हुआ है मेरा? Tom is a cat, Tom is a cat. तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं जो बात कर रहा हूँ ऑल कैट्स के बारे में, तो ये क्या हो गया, ये मेरा आपका जनरल स्टेटमेंट हो गया, क्योंकि मैं यहाँ पर सभी बिल्लों के बारे में बात कर रहा हूँ। और फिर देखिए सिर्फ एक बिल्ले के बारे में बात कर रहा हूँ जो कि है टॉम। तो ये क्या हो गया आपका पर्टिकुलर स्टेटमेंट हो गया। तो यहाँ से मैं क्या कंक्लूजन बना सकता हूँ, कंक्लूजन मैं बना सकता हूँ कि टॉम लाइक्स मिल्क। तो ये हो गया मेरा डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट, जहाँ पर बहुत जन के बारे में पहले मैं बात करता हूँ, फिर एक जन के बारे में बात करता हूँ, वहाँ से मैं कंक्लूजन अपना बनाता हूँ। आई होप ये स्टेटमेंट आपको क्लियर है। प्रेमाइस वन में लिखा है मैंने कि सभी बिल्लों को दूध पसंद है। फिर प्रेमाइस टू में मैंने लिखा है कि आपके घर में एक बिल्ला है जिसका नाम टॉम है। तो इसका मतलब कंक्लूजन में मैं क्या लिख सकता हूँ कि टॉम को आपका दूध पसंद है। तो ये हो गया आपका डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट, जहां पर जनरल स्टेटमेंट से एक पर्टिकुलर चीज के बारे में हम बात करते हैं और वहां से हम लोग कंक्लूजन निकालते हैं। चलिए इसको और एक एग्जाम्पल से हम लोग समझेंगे। हम्म। यहाँ पर क्या एग्जाम्पल लूँ मैं, चलिए पहले का ही एग्जाम्पल लेते हैं। प्रेमाइस वन में मैंने लिख दिया कि all good students go to IIT. फिर प्रीमाइस टू में मैंने लिख दिया राम गोज टू आईआईटी। तो इसमें भी मैंने सेम काम किया है। देखिए यहाँ पर मैंने सभी स्टूडेंट्स के बारे में बात किया है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया मेरा, ये स्टेटमेंट हो गया मेरा जनरल। और फिर मैंने सिर्फ राम के बारे में बात किया है, तो ये क्या हो जाएगा आपका पर्टिकुलर। तो यहाँ से मैं कंक्लूजन बना सकता हूँ कि Ram is a good student, Ram is a good student. अब देखिए मैंने जो पहले आपको बात किया था, जो पहले आपको बताया था कि वैलिड और इनवैलिड, तो ये डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट में सेम लॉजिक फॉलो किया जाता है कि हम लोग देखते हैं कि आर्ग्यूमेंट आपका वैलिड है कि इनवैलिड है। जैसे देखिए यहाँ पर पहला प्रीमाइस जो है ऑल कैट्स लाइक मिल्क, तो ये ऑल कैट्स लाइक मिल्क जो है ये आपका ट्रू है। टॉम इज अ कैट, ये भी हम लोग ट्रू है। तो आखिरी सेंटेंस में क्या दिया हुआ है, टॉम लाइक्स मिल्क, तो ये बिल्कुल इसका लॉजिक फॉलो कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका वैलिड। तो ये आर्ग्यूमेंट क्या है, डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट क्या है आपका वैलिड है। फिर इसको देखते हैं, all good students go to IIT, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ट्रू। फिर देखेंगे राम गोज टू आईआईटी, ये भी हो जाएगा आपका ट्रू। तो इससे हम लोग लॉजिक को फॉलो कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा आपका वैलिड आर्ग्यूमेंट, ये हो जाएगा आपका वैलिड आर्ग्यूमेंट। तो अगर कभी भी ऐसा हो कि आपका प्रीमाइस जो है वो फॉल्स हो लेकिन आपका लॉजिक फॉलो किया जा रहा है, तब भी अगर आपका प्रेमाइस अगर फॉल्स हो तब भी अगर लॉजिक फॉलो किया जा रहा है और स्टेटमेंट वैलिड रह रहा है तब भी हम लोग डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट को वैलिड कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल है हमारे पास कि ऑल कैट्स लाइक डॉग, ये हमारा पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट है टॉम इज कैट। तो यहाँ से हम लोग क्या कंक्लूजन बना सकते हैं कि टॉम लाइक्स। अब मुझे पहला क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि ये जो स्टेटमेंट है ये लॉजिक को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आर्ग्यूमेंट जो है वो सही लॉजिक को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो वो अगर देखा जाए तो ये लॉजिक को बिल्कुल फॉलो कर रहा है, क्योंकि सभी बिल्लों को यहाँ पर लिखा हुआ है कि डॉग्स पसंद है और यहाँ पर बोला गया है कि टॉम जो है वो एक बिल्ला है। तो यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि टॉम को जो डॉग्स होते हैं वो पसंद है, टॉम लाइक्स डॉग्स। तो यहाँ पर देखिए आपका लॉजिक जो है वो तो वैलिड है, बट ये प्रीमाइस जो है वो आपका फॉल्स है, क्योंकि सभी बिल्लों को आपके डॉग्स पसंद नहीं होते। तो वही मैं बता रहा था कि प्रीमाइस अगर आपका फॉल्स भी होगा तब भी अगर लॉजिक फॉलो किया जा रहा है तो वो आपका स्टेटमेंट हो जाता है वैलिड। तो इसमें सबसे पहले डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट में हम लोग सिर्फ देखते हैं कि कौन सा स्टेटमेंट वैलिड है या फिर इनवैलिड है। फिर जो नेक्स्ट स्टेप में हम लोग आते हैं उसमें हम लोग क्या देखते हैं कि कौन सा आपका साउंड है डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट और कौन सा आपका अनसाउंड है। जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए अगर साउंड होगा तो फिर इनका तीनों का सही होना चाहिए। जैसे देखिए ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है और ये भी वैलिड है। जब तीनों आपके सही तरीके से दिए रहेंगे तब क्या कह सकते हैं हम लोग कि ये डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट जो है वो है आपका साउंड।
इसके बाद वाले एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए ये तीनों जो स्टेटमेंट है, तीनों स्टेटमेंट एक ट्रू है, ट्रू है और वैलिड है। ये तीनों स्टेटमेंट वैलिड है, तो ये भी क्या हो गया, ये हो गया आपका आर्ग्यूमेंट साउंड। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं, ये दोनों आपके फॉल्स है पर ये आपका वैलिड है। तो इससे हम लोग क्या कह सकते हैं, ये जो आर्ग्यूमेंट है हम लोग का हो गया आपका अनसाउंड। तो इसको और एक बार चार्ट से देखेंगे तब हम लोग को ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो अगर सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लिखते हैं डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट, डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट। अब अगर डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट देखा जाए तो डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट आपके दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है आपका वैलिड और दूसरा होता है आपका इनवैलिड। ठीक है, एक होता है आपका वैलिड और एक होता है आपका इनवैलिड। वैलिड कब कहा जाता है? जब आपके कंक्लूजन इज कंक्लूजन सही होता है। तो इनवैलिड में क्या होता है आपका कंक्लूजन इज, जब आपका कंक्लूजन गलत होता है तब होता है आपका इनवैलिड। फिर आपके वैलिड में जो है, वैलिड आपके दो प्रकार के हो सकते हैं, एक होता है आपका साउंड और दूसरा होता है आपका अनसाउंड।
तो आपका साउंड कब होता है? If premises are true और कंक्लूजन जो है इज वैलिड. तो आपके दोनों प्रेमाइसेस जब ट्रू होते हैं और कंक्लूजन जो है वो वैलिड होता है, तब कहा जाता है आपका साउंड। इन तीनों में से अगर कोई सा भी वो नहीं माने तो फिर वो हो जाता है और आपका अनसाउंड। इनवैलिड में कंक्लूजन तो हमेशा आपका गलत ही होता है, इनवैलिड होता है, तो उसमें आपका सिर्फ रहता है आपका अनसाउंड। तो ये चार्ट आप लोग को आई होप आप लोग को पूरे तरीके से क्लियर है कि डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट पहले तो हम लोग देखते हैं वैलिड है कि इनवैलिड है, जो कि हम लोग देखते हैं कंक्लूजन से कि कंक्लूजन आपका सही है कि गलत है। फिर उसके बाद देखते हैं हम लोग कि डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट आपका साउंड है कि अनसाउंड है। अगर आपके दोनों प्रेमाइसेस सही है और कंक्लूजन भी आपका वैलिड है तो फिर आपका साउंड है। पर इनमें से अगर कोई भी गलत है, मतलब प्रेमाइस मान लीजिए दोनों प्रेमाइस में से अगर कोई सा फॉल्स है या फिर कंक्लूजन जो है वो इनवैलिड है, तो फिर वो हो जाता है आपका अनसाउंड। तो ये था आपका डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट। अब हम लोग समझेंगे इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट के बारे में। इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट के बारे में अगर बात किया जाए, ये बिल्कुल डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट जो है उसका ठीक उल्टा है। तो इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट में क्या होगा, हम लोग जाएंगे पर्टिकुलर से। इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट में हम लोग जाते हैं फ्रॉम पर्टिकुलर टू जनरल। हम लोग पर्टिकुलर से जनरल में जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं, हम्म, यहाँ पर एक सेंटेंस दिया हुआ है P one P Ram is a good student, Ram is a good student. फिर आपका पी टू में दिया हुआ है Students are intelligent. यहाँ पर मैं कंक्लूजन लिख सकता हूँ, राम इज पर्सन। तो यहाँ पर देखिए इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट जो है, इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट का पैटर्न फॉलो किया गया है। सबसे पहले क्या है, Ram is a good student, सिर्फ एक जन के बारे में बात किया जा रहा है पर्टिकुलर, तो एक जन के बारे में बात किया जा रहा है। यहाँ पर किसके बारे में बात किया जा रहा है, तो फिर राम के बारे में। फिर बताया जा रहा है सभी बच्चों के बारे में कि all good students are intelligent. तो यहाँ पर क्या है, मैं एक जनरल स्टेटमेंट बता रहा हूँ। फिर वहाँ से मैं कंक्लूजन बना सकता हूँ कि Ram is an intelligent person. तो हम लोग जब भी from particular statement to general statement move करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, आपका इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट। तो उसे कहा जाता है आपका इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट। यहाँ पर भी आपका डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट में जैसा आपको याद होगा कि वैलिड और इनवैलिड था, तो इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट में हम लोग वैलिड और इनवैलिड नहीं कहते हैं, हम लोग वहाँ पर कहते हैं जो स्टेटमेंट होता है मतलब कंक्लूजन होता है उसे कहा जाता है स्ट्रॉन्ग या फिर वीक। तो यहाँ पर जो आर्ग्यूमेंट है Ram is an intelligent person, ये पूरे तरीके से आपका लॉजिक को फॉलो कर रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, आपका कंक्लूजन क्या हो जाएगा, आपका कंक्लूजन स्ट्रांग हो जाएगा। और अगर कंक्लूजन आपका प्रीमाइस को फॉलो नहीं कर रहा है ठीक तरीके से तो क्या हो जाता है, ये हो जाता है वीक। ये दोनों आपके प्रेमाइस अगर देखा जाए, ये दोनों प्रेमाइस आपके ट्रू है और ये कंक्लूजन भी सही तरीके से फॉलो कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका स्ट्रॉन्ग। अब मान लीजिए अगर कोई प्रेमाइस को फॉलो नहीं कर रहा है, अगर प्रेमाइस फॉल्स है लेकिन लॉजिक को फॉलो कर रहा है, तब भी वो आपका आर्ग्यूमेंट क्या हो जाएगा, आपका आर्ग्यूमेंट हो जाएगा स्ट्रॉन्ग। चलिए इसको भी एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर मैं एक स्टेटमेंट लिखता हूँ पी वन। पी वन में मैं लिखता हूँ कि lion is an herbivore. Herbivore का मतलब क्या होता है? मतलब जो घास खाते हैं, जैसे गोट हो गए, डियर हो गए, तो lion is an herbivore animal. P two में मैं क्या लिखूंगा? हर्बीवोर एनिमल्स ईट ग्रास। तो कंक्लूजन में मैं क्या लिख सकता हूँ कि लायन ईट्स ग्रास। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि सिर्फ लायन जो है वो सिर्फ एक जानवर के बारे में बात किया जा रहा है। तो सबसे पहले ये हो गया मेरा पर्टिकुलर, ये हो गया मेरा पर्टिकुलर। अब देखिए सभी हर्बीवोर एनिमल्स के बारे में बात किया जा रहा है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया मेरा, ये स्टेटमेंट हो गया मेरा जनरल। और लायन ईट्स ग्रास अगर आप देखें तो ये लॉजिक को बिल्कुल फॉलो कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा मेरा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। अब प्रेमाइस देखते हैं आपका ट्रू है कि फॉल्स है। अगर पहला सेंटेंस देखें, lion is an herbivore animal, ये तो मेरा स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है, और हर्बीवोर एनिमल्स ईट ग्रास ये मेरा ट्रू है। दोनों स्टेटमेंट को अगर देखा जाए तो ये दोनों स्टेटमेंट में आप देखेंगे कि लॉजिक बिल्कुल सही तरीके से फॉलो किया जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा मेरा कंक्लूजन जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा। अगर रहता है कि लायन ईट्स ग्रास, उसके जगह अगर रहता है कि लायन जो है लायन ईट्स मीट, तो आपका यहाँ पर कंक्लूजन जो है वो कंक्लूजन आपका ट्रू होता है, पर यहाँ पर हम लोग को कंक्लूजन नहीं देखना है, कंक्लूजन में ये नहीं देखना है कि वो ट्रू है कि फॉल्स है। हम लोग को सिर्फ ये देखना है कि वो स्टेटमेंट को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये आपका लॉजिक को फॉलो नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, मेरा ये वाला कंक्लूजन हो जाता है आपका वीक। तो आपकी इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट में स्ट्रांग होते हैं और वीक होते हैं। आपका कंक्लूजन जो है वो स्ट्रांग हो सकता है या फिर आपका वीक हो सकता है। अब अगर आपके दोनों जो स्टेटमेंट है, दोनों जो स्टेटमेंट, कौन से कलर सिलेक्ट करूं मैं, हम्म, चलिए रेड करता हूँ। आपके दोनों जो प्रेमाइस है वो ट्रू है और ये कंक्लूजन अगर आपका स्ट्रांग है तो इसे क्या कहा जाता है, आपके इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट में इसे कहा जाता है कोजेंट। और आपके दोनों स्टेटमेंट से कोई फॉल्स है, कोई सा भी प्रेमाइस अगर फॉल्स है और कंक्लूजन अगर वीक है तो उसे क्या कहते हैं हम लोग, तो उससे कहा जाता है आपका अनकोजेंट। तो चलिए इसको भी हम लोग चार्ट से समझेंगे। एक सेकेंड, ये कुछ प्रॉब्लम कर रहा है। चलिए ये चार्ट आ गया हम लोग के सामने, इसको हम लोग समझते हैं। तो अगर हम लोग इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट, इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट की बात करें, इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट, इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट जो है ये दो टाइप के हो सकते हैं। ये हो सकते हैं स्ट्रॉन्ग या फिर वीक। तो स्ट्रॉन्ग किसको बताया जा रहा है, जो आपका कंक्लूजन को सही तरीके से फॉलो कर रहा है, और वीक किसको कहा जा रहा है, जो कंक्लूजन्स को सही तरीके से फॉलो नहीं कर रहा है। तो ये हो गया आपके स्ट्रॉन्ग या फिर वीक। अब जो स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है वो आपका हो सकता है कोजेंट या फिर अनकोजेंट। कोजेंट का मतलब क्या होता है? कोजेंट का मतलब होता है आपके दोनों प्रीमाइसेस जो है, प्रीमाइसेस आपके ट्रू है और जो आपका कंक्लूजन है वो स्ट्रॉन्ग है। ये तीनों क्राइटेरिया अगर फॉलो किया जाएगा तो आपका इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट जो है वो हो जाता है आपका कोजेंट। और इनमें से कोई भी अगर चीज़ को नहीं फॉलो किया जाएगा, अनफॉलो किया जाएगा, तो फिर वो हो जाता है आपका अनकोजेंट। जैसे कि कोई भी प्रेमाइस अगर आपका फॉल्स हुआ या फिर कंक्लूजन जो है आपका वीक रहा तो फिर वो हो जाता है आपका अनकोजेंट। और वीक आर्ग्यूमेंट जो होता है, वीक इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट, वो तो ऑब्वियसली आपका अनकोजेंट होगा, ये पहले से उसमें कंक्लूजन जो है वो पहले से आपका वीक है। तो ये हो गया आपका इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट और डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे प्रोपोजिशन के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। तो कोई भी जो स्टेटमेंट है उसको कहा जाता है आपका प्रोपोजिशन। इसके मेनली आपके चार पार्ट्स होते हैं। पहले हिस्से को कहा जाता है आपका क्वांटिफायर, क्वांटिफायर। फिर है आपका सब्जेक्ट, फिर आता है आपका प्रेडिकेट, फिर आता है आपका कॉप्यूला। तो सबसे पहले अगर क्वांटिफायर की बात की जाए, क्वांटिफायर क्या करता है, हम लोग को अमाउंट के बारे में बताता है कि सेंटेंस में एक जन के बारे में बात किया जा रहा है कि बहुत जनों के बारे में बात किया जा रहा है, तो वो क्या हो जाता है हम लोग का क्वांटिफायर। फिर होता है हम लोग का सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होता है, सब्जेक्ट हम लोग किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, किसके बारे में बात कर रहे हैं, मटेरियल, मेन क्राइटेरिया कौन है जिनके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, उसे कहा जाता है सब्जेक्ट। फिर आता है प्रेडिकेट। प्रेडिकेट का मतलब होता है सब्जेक्ट के कुछ नेचर के बारे में या फिर उनके कोई कैरेक्टरिस्टिक के बारे में जो हम लोग बात करते हैं उससे कहा जाता है आपका प्रेडिकेट। और आखिर में आता है आपका कॉप्यूला। कॉप्यूला क्या करता है, आपका ज्वाइन करता है सब्जेक्ट विथ प्रेडिकेट। तो इसको बहुत सारे एग्जाम्पल से समझेंगे। चलिए एग्जाम्पल्स को देखते हैं। पहला सेंटेंस अगर ले यहाँ पर, all cats like milk, all cats like milk. तो यहाँ पर अगर देखा जाए मेरा क्वांटिफायर क्या होगा, क्वांटिफायर होगा मेरा ऑल, होगा मेरा क्वांटिफायर। मेरा सब्जेक्ट क्या होगा, किसके बारे में बात किया जा रहा है, तो फिर बिल्लियों के बारे में बात किया जा रहा है। तो ये क्या हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगा मेरा सब्जेक्ट। और मेरा प्रेडिकेट क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि बिल्लियों को क्या पसंद है, तो फिर उनको दूध पसंद है। ये मिल्क क्या हो जाएगा, ये मिल्क हो जाएगा मेरा प्रेडिकेट। इन दोनों को ज्वाइन कौन कर रहा है, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को, लाइक। तो लाइक क्या हो गया मेरा, ये हो गया मेरा कॉप्यूला। अब दूसरा स्टेटमेंट देता हूँ, वो आप लोग खुद से सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा। ऑल कैट्स लाइक डॉग। तो इसमें देखिए कौन सा सब्जेक्ट है, कौन सा प्रेडिकेट है, एक बार खुद से सॉल्व करने का ट्राई कीजिए।
तो यहाँ पर अगर देखें तो क्या होगा, ये ऑल क्या हो जाएगा, ये मेरा क्वांटिटी के बारे में बता रहा था, तो ये हो जाएगा मेरा क्वांटिफायर। क्वांटी कैट्स क्या हो जाएगा, कैट्स के बारे में बात किया जा रहा है बिल्लियों के बारे में कि बिल्लियों को आपके डॉग्स पसंद है। बिल्ली क्या हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगा बिल्ली मेरा सब्जेक्ट। लाइक क्या हो जाएगा मेरा, ये लाइक हो गया मेरा कॉप्यूला और डॉग हो गया मेरा प्रेडिकेट। चलिए और एक एग्जांपल से हम लोग फिर से देखते हैं इसको कि Ram is a good student, Ram is a good student. तो यहाँ पर मुझे डिफरेंस बताइए कि कौन सा क्या होगा। तो यहाँ पर मेरा कॉपी, मेरा क्वांटिफायर कौन सा होगा, क्वांटिटी मुझे कौन बता रहा है, ये क्वांटिटी हो जाएगा ए। क्योंकि यहाँ पर क्या है, राम जो है वो एक ही बंदे के बारे में मुझे बताया जा रहा है, वो कहाँ से मुझे पता चला है, ए से। तो ये ए क्या हो जाएगा मेरा, ए हो जाएगा मेरा क्वांटिफायर। राम क्या हो जाएगा, राम के बारे में यहाँ पर बात किया जा रहा है तो राम हो जाएगा मेरा सब्जेक्ट। और कौन से फीचर के बारे में बात किया जा रहा है कि राम एक अच्छा स्टूडेंट है, ये गुड स्टूडेंट क्या हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगा मेरा पॉपुलर, सॉरी ये हो जाएगा मेरा प्रेडिकेट, प्रेडिकेट। और इज क्या होगा, इज होगा मेरा कॉप्यूला, जो कि आपका सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को ज्वाइन कर रहा है। तो आई होप आपको ये पूरे तरीके से क्लियर हो गया कि क्वांटिफायर, सब्जेक्ट, कॉप्यूला और प्रेडिकेट क्या होता है। तो चलिए और एक एग्जाम्पल से समझेंगे, क्योंकि लास्ट वाला एग्जाम्पल जो है वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, बहुत जन को थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है।
यहाँ पर पी वन में हम लोग क्या लेंगे, हर्बीवोर, यहाँ पर हर्बीवोर एनिमल्स ईट ग्रास। तो यहाँ पर अगर आप स्टेटमेंट देखें तो फिर आपको समझ में आएगा कि सभी हर्बीवोर एनिमल्स के बारे में बात किया जा रहा है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो फिर क्वांटिफायर क्या हो सकता है, क्वांटिफायर हम लोग मान सकते हैं यहाँ पर ऑल है। ये क्वांटिफायर दिया हुआ तो नहीं है, पर स्टेटमेंट को पढ़ के आपको समझ में आएगा कि क्वांटिफायर क्या है, सबके बारे में बात किया गया है कि सिर्फ एक जन के बारे में बात किया जा रहा है। जैसे यहाँ पर देखिए हम लोग को पता चला है कि राम जो है सिर्फ एक जन के बारे में यहाँ पर बात किया जा रहा है। ऐसे ही आपका यहाँ पर हर्बीवोर एनिमल्स ईट ग्रास, यहाँ पर क्या किया जा रहा है, सभी के बारे में बात किया जा रहा है। तो हम क्वांटिफायर मेरा ऑल होगा, सब्जेक्ट क्या होगा, किसके बारे में बात किया जा रहा है, तो फिर हर्बीवोर जानवरों के बारे में बात किया जा रहा है, ये हो जाएगा मेरा आपका सब्जेक्ट। फिर आपका किस चीज़ के बारे में बात किया जा रहा है कि हर्बीवोर एनिमल जो है वो घास खाता है, तो ग्रास क्या हो गया मेरा, ग्रास हो गया मेरा प्रेडिकेट, और ईट क्या हो गया मेरा, ईट हो गया मेरा कॉप्यूला। तो I hope ये आपको पूरे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं प्रोपोजिशन की क्या-क्या टाइप्स होते हैं। तो प्रोपोजिशन के अगर टाइप समझे उससे पहले हम लोग देख लेते हैं उसको कैसे आसानी से याद रखा जा सकता है। आपको पता ही होगा कि अल्फ़ाबेट में पांच वावेल्स होते हैं, ए ई आई ओ यू। तो पहले चार जो है वो आप लिख लीजिए वावेल्स, ए ई आई और ओ। तो ए अगर देखा जाए तो ए में पहले लिखे यू, अप। आपको लिखना है पहले दो में यू लिखना है और दूसरे दो में अप लिखना है, पी लिखना है, सॉरी पहले दो में यू लिखना है और दूसरे दो में पी लिखना है। फिर यहाँ पर लिखिए आप पहले पॉजिटिव, पॉजिटिव, फिर सेकंड में लिखिए आप नेगेटिव, फिर लिखिए पॉजिटिव और फिर लिखिए नेगेटिव। तो यू में क्या लिखेंगे हम लोग? यू में लिखेंगे आपका यूनिवर्सल। यहाँ पर भी यू है तो यहाँ पर भी लिखेंगे यूनिवर्सल। ये लिखेंगे आपका पर्टिकुलर और यहाँ पर भी लिखेंगे आपका पर्टिकुलर। अब इनको समझते हैं क्या है। देखिए ये चार तरीके के जो है वो है आपके प्रोपोजिशंस, टाइप्स ऑफ प्रोपोजिशन। पहला आपका जो प्रोपोजिशन है उसे कहा जाता है ए प्रोपोजिशन, जो कि होता है आपका यूनिवर्सल पॉजिटिव। यूनिवर्सल पॉजिटिव मतलब क्या होता है, ये सभी चीज़ों को पॉजिटिव तरीके से दिखाता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैं एग्जाम्पल लिखता हूँ कि ऑल कैट्स आर एनिमल्स। तो ये क्या हो गया, ये स्टेटमेंट मेरा ए टाइप का स्टेटमेंट हो गया, क्योंकि ये क्या है, यूनिवर्सल पॉजिटिव। यहाँ पर सभी बिल्लों के बारे में बात किया जा रहा है और पॉजिटिव तरीके से दिखाया जा रहा है कि ऑल कैट्स आर एनिमल्स। अब देखेंगे ई टाइप का प्रोपोजिशन क्या होता है। ये होता है आपका यूनिवर्सल नेगेटिव। यूनिवर्सल नेगेटिव मतलब सभी के बारे में नेगेटिव। तो इसमें क्या हो जाएगा मेरा statement, no cats are animals. तो ये क्या है, ये है मेरा यूनिवर्सल नेगेटिव। फिर आते हैं हम लोग पर्टिकुलर पॉजिटिव पे। पर्टिकुलर का मतलब आपको पता ही है कि किसी लोगों के बारे में बताया जा रहा है, सभी के बारे में नहीं। इसमें क्या यूज करते हैं पर्टिकुलर में हम लोग यूज करते हैं सम। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, सम cats are animals, some cats are animals. और फिर आते हैं पर्टिकुलर नेगेटिव में। पर्टिकुलर नेगेटिव में भी हम लोग सम का यूज करेंगे। यहाँ पर हम लोग नेगेटिव सेंस में यूज करेंगे कैसे, some cats are not animals. तो ये हो गया मेरे चार टाइप के proposition, universal positive, universal negative, particular positive और पर्टिकुलर नेगेटिव। I hope आपको ये चीज़ बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। ये है मेरे चार टाइप्स के प्रोपोजिशन। अब ये है प्रोपोजिशंस की क्वांटिटी। क्वांटिटी का मतलब क्या होता है? क्वांटिटी आपके दो प्रकार के होते हैं। क्वांटिटी हम लोग ने पहले ही देखा कि आपके दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका यूनिवर्सल, जिसमें सभी के बारे में बात किया जा रहा है, और दूसरा है हमारा पर्टिकुलर। पट्टी। तो आपके यूनिवर्सल में कौन है? पहला जो दो प्रोपोजिशन है फावेल्स में वो है हमारा यूनिवर्सल। पहले दो प्रोपोजिशंस क्या होंगे आपके? होंगे ए और ई। ये हो गए हमारे यूनिवर्सल प्रोपोजिशंस। देखिए यहाँ पर ए है, ए एंड ई, ये दोनों है हमारे यूनिवर्सल, मतलब ये सबके बारे में बात कर रहे हैं। फिर देखेंगे हम लोग पर्टिकुलर। पर्टिकुलर में अगर देखा जाए तो फिर पर्टिकुलर में आता है मेरा आई और ओ। यहाँ पर देखिए पर्टिकुलर क्या है आपका, आई है और ओ है। तो अगर मेरा स्टेटमेंट जो है वो स्टेटमेंट स्टार्ट होता है आपके ऑल से, सभी के बारे में मैं जब बात करता हूँ तो ये वो होता है मेरा यूनिवर्सल। और अगर किसी लोगों के बारे में बात करता हूँ, अगर मेरा स्टेटमेंट सम से स्टार्ट होता है वो क्या हो जाएगा मेरा पर्टिकुलर स्टेटमेंट। क्वांटिटी का मतलब ही क्या होता है? क्वांटिटी का मतलब होता है क्वांटिटी कैसे बताऊं आपको? क्वांटिटी आप बता सकते हैं कि अमाउंट। हम लोग देखते हैं स्टेटमेंट में कितने जन के बारे में बात किया जा रहा है। वो आपका दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका यूनिवर्सल, दूसरा है आपका पर्टिकुलर। यूनिवर्सल मतलब सभी के बारे में बात किया जा रहा है और पर्टिकुलर मतलब है किसी किसी लोगों के बारे में बात किया जा रहा है। तो ये हो गया आपका क्वांटिटी। अब आते हैं क्वालिटी। क्वालिटी अगर बात करें तो मान लीजिए आप अगर किसी आदमी से भी बात करते हैं, किसी लोग से मिलते हैं, तो आप बोलते हैं कि ये आदमी जो है वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, ये आदमी जो है ये पॉजिटिव बातें करता है या फिर नेगेटिव बातें करता है। तो सेंटेंस में भी सेम चीज़ फॉलो किया जाता है। क्वालिटी जो होता है आपके दो प्रकार के होते हैं। एक क्वालिटी जो होता है वो होता है आपका पॉजिटिव और दूसरा क्वालिटी क्या होता है, दूसरा होता है आपका नेगेटिव। अब आपके पॉजिटिव स्टेटमेंट अगर देखा जाए तो पॉजिटिव स्टेटमेंट में क्या आता है आपका ए और ई। यहाँ पर देखेंगे, देखिए आपका ये पॉजिटिव और आपका आई है पॉजिटिव। तो यहाँ पर मैंने शायद गलत लिख दिया, हाँ ये थोड़ा सा गलत ई नहीं होगा, यहाँ पर आपका पॉजिटिव होगा आई, ए एंड आई है आपका पॉजिटिव। और नेगेटिव में क्या आ जाएगा आपका, नेगेटिव में आ जाएगा आपका ई एंड ओ। तो यहाँ पर देखिए आपका नेगेटिव स्टेटमेंट क्या क्या है, तो नेगेटिव में आपका ई और आपका नेगेटिव में ओ। तो क्वांटिटी क्या है, अमाउंट दिखाता है, और क्वालिटी क्या है, कौन सा स्टेटमेंट आपका पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। पॉजिटिव में आपका ए एंड आई आता है और नेगेटिव में आता है आपका ई एंड ओ स्टेटमेंट। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। तो डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात की जाए, डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, कोई चीज़ जब कंप्लीट होता है अब उससे कहा जाता है आपका डिस्ट्रीब्यूटेड। जैसे कि यहाँ पर चार प्रो, प्रोपोजिशंस के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे ए प्रोपोजिशन के बारे में। तो ए क्या है, ए है आपका यूनिवर्सल पॉजिटिव स्टेटमेंट। तो यहाँ पर एग्जाम्पल आपको क्या, पहले का ही एग्जाम्पल लेते हैं कि all cats All cats are animals. तो इसमें अगर वेन डायग्राम से इसको समझें तो फिर वेन डायग्राम मेरा कैसा बनेगा, ऑल कैट्स आर एनिमल्स। पहले एक सर्कल बना लूँगा मैं, ये सर्कल बन गया आपका cat, all cats are animals. उससे बड़ा एक सर्कल बनाऊंगा जो कि क्या है, मेरा एनिमल्स है। तो यहाँ पर अगर देखें तो कौन सा आपका पूरे तरीके से कंप्लीट है, वो कौन सा कंप्लीट है आपका कैट। ये वाला सर्कल जो है, ये वाला सर्कल आपका, ये जो आप सर्कल देख रहे हो ये वाला खुद से कंप्लीट है। लेकिन अगर हम एनिमल्स को लेना चाहें तो हम लोग को कैट को भी लेना पड़ेगा, पर अगर सिर्फ कैट को ले तो वो खुद में से कंप्लीट है। यहाँ पर आपका डिस्ट्रीब्यूटेड कौन सा हो जा रहा है, तो वो हो जा रहा है आपका सब्जेक्ट, क्योंकि कैट्स क्या है, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड। I hope आपको ये क्लियर हो गया कि ये डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, जो खुद से कंप्लीट है। तो कैट्स जो है वो खुद से कंप्लीट है, तो इसलिए यहाँ पर ए टाइप प्रोपोजिशन जो होते हैं उसमें आपका सब्जेक्ट जो होता है वो आपका डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। अब हम लोग सेकेंड देखेंगे। सेकेंड में क्या है आपका ई टाइप का प्रोपोजिशन। ई टाइप के प्रोपोजिशन में क्या है, ये भी आपका यूनिवर्सल है लेकिन नेगेटिव। तो यहाँ पर एग्जाम्पल क्या होगा, नो कैट्स आर एनिमल्स। तो यहाँ पर भी वेन डायग्राम बना के देखते हैं क्या होगा इसका। यहाँ पर लिखा गया नो कैट्स, ये मेरा बन गया कैट आर एनिमल्स, सर्कल है मेरा, ये बन गया मेरा एनिमल्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों जो है खुद से कंप्लीट है और एक दूसरे की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं कि बोथ सब्जेक्ट and predicate जो है आर डिस्ट्रीब्यूटेड। देखिए ये दोनों जो है खुद से कंप्लीट है। ये देखिए कैट भी खुद से कंप्लीट है और आपका प्रेडिकेट जो है एनिमल्स वो भी आपका खुद से कंप्लीट है, तो एक दूसरे की यहाँ पर उनको ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया आपका ए और ई। अब देखेंगे आई डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। तो आई डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में अगर देखा जाए तो सबसे पहले इसको एग्जाम्पल से देखेंगे। आई में क्या है आपका पर्टिकुलर पॉजिटिव। पर्टिकुलर पॉजिटिव का एग्जाम्पल क्या होगा, सम कैट्स आर एनिमल्स। तो इसका भी वेन डायग्राम बनाते हैं। सम कैट्स आर एनिमल्स, ये सर्कल मैंने बना लिया आपका कैट और ये सर्कल मैंने बना लिया आपका एनिमल। कैट और एनिमल यहाँ पर बताया जा रहा है कि सम कैट्स आर एनिमल्स, मतलब कौन से जगह के बारे में बात किया जा रहा है, इस एरिया के बारे में बात किया जा रहा है। इसमें हम लोग क्या, इसमें हम लोग को क्या दिख रहा है कि यहाँ पर दोनों आपके एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है कि कैट्स के बारे में अगर बात करें तो एनिमल्स के बारे में बात करना पड़ेगा और एनिमल्स के बारे में बात करें तो कैट के बारे में बात करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, बोथ आर अनडिस्ट्रीब्यूटेड। यहाँ पर सब्जेक्ट, यहाँ पर आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा है, तो फिर से यहाँ पर लिख देता हूँ। और क्योंकि यहाँ पर देखिए आपका ना कैट्स डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ना ही आपके एनिमल्स। तो यहाँ पर आई इस टाइप का जो स्टेटमेंट है वहाँ पर सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों आपके अनडिस्ट्रीब्यूटेड है। अब हम लोग लास्ट में देखेंगे, आई हो गया। अब देखेंगे ओ टाइप का स्टेटमेंट। ओ टाइप का स्टेटमेंट क्या है, ये आपका पर्टिकुलर नेगेटिव। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, some cats are not animals. तो यहाँ पर भी वेन डायग्राम से समझेंगे हम लोग। ये सर्कल मैंने बना लिया कैट का, ये सर्कल बना लिया मैंने एनिमल का, ये है कैट, ये है। तो देखिए इसमें क्या होगा, आपका सम कैट्स लिखा हुआ है आर नॉट एनिमल्स। यहाँ पर हम लोग कौन सा लाइन देखेंगे, यहाँ पर some cats are not animals आपका ये वाला पोर्शन होगा, ये वाला पोर्शन। तो इसमें क्या हो जाता है, आपका सब्जेक्ट तो अनडिस्ट्रीब्यूटेड रहता है पर आपका प्रेडिकेट जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। क्योंकि प्रेडिकेट क्या है यहाँ पर, प्रेडिकेट है आपका एनिमल्स जो कि आपके खुद से कंप्लीट है। क्योंकि यहाँ पर देखिए ये आपका खुद से कंप्लीट है, तो इसलिए कहा जाता है यहाँ पर कि ओ टाइप का जो स्टेटमेंट है वहाँ पर आपका प्रेडिकेट, प्रेडिकेट जो होता है वो आपका डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, डिस्ट्रीब्यूटेड। क्योंकि यहाँ पर फिर से देखिए, समझिए बात को कि अगर मैं ये वाला पोर्शन लेता, ये वाला पोर्शन लेता तो फिर दोनों आपके जो है दोनों आ जाते हैं, कैट्स और एनिमल्स। पर मैं जब ये वाला पोर्शन ले रहा हूँ तब उसमें क्या है, सिर्फ एनिमल्स है, तो एनिमल्स जो है वो आपके डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, आपका प्रेडिकेट जो है वो आपका डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो इसको हम लोग एक बार चार्ट से समझेंगे।
तब आपको पूरे तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो पहले आपके जो प्रोपोजिशंस होते हैं उनको लिखते हैं। A E I and O. फिर ऊपर लिखते हैं आपका सब्जेक्ट और यहाँ पर लिखते हैं आपका प्रेडिकेट। सब्जेक्ट एक लाइन। तो अगर देखा जाए ये टाइप का जो स्टेटमेंट है, ये टाइप के स्टेटमेंट में आपका सब्जेक्ट जो है, सब्जेक्ट आपका डिस्ट्रीब्यूटेड होता है और प्रेडिकेट आपका अनडिस्ट्रीब्यूटेड। यहाँ पर आप देखिए, जो हम लोग ने थोड़ी देर पहले समझा था, सब्जेक्ट जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है और ये प्रेडिकेट डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होता है। के बाद देखेंगे आपके E type of statement. E type of statement में क्या होता है, आपका सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों आपके डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। ये भी आपका डिस्ट्रीब्यूटेड और प्रेडिकेट भी डिस्ट्रीब्यूटेड। यहाँ पर आप एग्जाम्पल में देखिए, दोनों जो है both the subject and predicate are distributed. उसके बाद हम लोग देखेंगे आई टाइप के स्टेटमेंट को। आई टाइप के स्टेटमेंट में क्या होता है, दोनों आपके अनडिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, दोनों जो होते हैं आपके अनडिस्ट्रीब्यूटेड, मतलब कोई भी ना सब्जेक्ट ना ही प्रेडिकेट आपका कंप्लीट होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड।
देखिए बोथ are undistributed, ना ही सब्जेक्ट है ना ही प्रेडिकेट, दोनों में से कोई भी आपका डिस्ट्रीब्यूटेड या फिर कंप्लीट नहीं हो पाता है, तो फिर बोथ आर अनडिस्ट्रीब्यूटेड। उसके बाद हम लोग देखेंगे ओ टाइप का स्टेटमेंट। ओ टाइप के स्टेटमेंट में सब्जेक्ट जो होता है वो होता है आपका अनडिस्ट्रीब्यूटेड और आपका प्रेडिकेट जो होता है, प्रेडिकेट होता है आपका डिस्ट्रीब्यूटेड। इसको भी हम लोग देख लेते हैं। देखिए इसमें सिर्फ प्रेडिकेट जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होता है आपके ओ टाइप के स्टेटमेंट में। तो ये चार्ट आपको एक बार देख लेना है और एक बार आप समझ लेंगे तो वो आपको आसानी से ये याद भी हो जाएगा। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही था। आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो और अगर अच्छा लगा तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग 1000 के बहुत करीब है। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए एंड आई होप आप लोग का अपकमिंग एग्जाम्स काफ़ी अच्छा होगा, उनके लिए ऑल द बेस्ट। तो फिर मिलेंगे हम लोग कल Logical Reasoning का सेकेंड पार्ट लेके। Thank you so much.